सही मात्रा में fertilizer खाद की पूर्ति के लिए इस वीडियो में आपको तीन तरीके बताए हैं, जिसमें आप सोयाबीन की फसल में सही और आवश्यक मात्रा में fertilizer खाद दे सकते हैं। कौन सा खाद कितनी मात्रा में लेना है और उनका प्रति एकड़ या प्रति हेक्टेयर क्या खर्च आने वाला है, इसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। कृषि अनुसंधान के अनुसार एक हेक्टेयर सोयाबीन की फसल के लिए उन्होंने NPK और सल्फर का 20 60 40 20 का अनुपात बनाया है। एक हेक्टेयर जगह में 20 kilo nitrogen, 60 kilo phosphorus, 40 kilo potash और 20 किलो सल्फर लेना है। इनकी पूर्ति के लिए हमें यूरिया, DAP, NPK बारह बत्तीस सोलह, SSP, muriate of potash और बेंटोनाइट सल्फर में से कोई दो या तीन खाद लेना है, जिससे हमारा बीस साठ चालीस बीस का रेशियो कंप्लीट हो जाए। तो इसके लिए पहला और सबसे आसान तरीका है NPK बारह बत्तीस सोलह और बेंटोनाइट सल्फर को मिक्स करके छिड़क दो। एक हेक्टेयर जगह के लिए 200 किलो यानी चार बैग NPK बारह बत्तीस सोलह और 25 किलो बेंटोनाइट सल्फर को मिक्स करके उपयोग करना है। एक एकड़ जगह में 80 किलो बारह बत्तीस सोलह और 10 किलो बेंटोनाइट सल्फर लेना है। इन दोनों खाद की बताई गई मात्रा लेने पर आपको 20 60 40 20 प्रति हेक्टेयर का रेशियो बन जाएगा। खर्च की बात करें तो एक हेक्टेयर में चार बैग बारह बत्तीस सोलह यानी छः हज़ार रुपये प्लस 25 किलो बेंटोनाइट सल्फर के बारह सौ रुपये, टोटल हुआ सात हज़ार दो सौ रुपये प्रति हेक्टेयर का खर्च। एकड़ की बात करें तो अट्ठाईस सौ से तीन हज़ार रुपये प्रति एकड़ का खर्च है। बारह बत्तीस सोलह और बेंटोनाइट सल्फर को आप सोयाबीन की बुआई के पहले, बुआई के समय या फिर बुआई के बाद भी दे सकते हैं। अगर आप इसे बुआई के बाद पंद्रह से पच्चीस दिन की अवस्था में देने वाले हैं तो वहाँ आप बारह बत्तीस सोलह की मात्रा को कम भी कर सकते हैं, पर बेंटोनाइट सल्फर को कम नहीं करना है। वह सभी अवस्था में पच्चीस किलो प्रति हेक्टेयर ही रहेगा। बीस साठ चालीस बीस के रेशो के लिए दूसरा तरीका है DAP और बेंटोनाइट सल्फर के साथ में म्यूरेट ऑफ पोटास को मिक्स करके छिड़कना है। एक हेक्टेयर में 125 kilo DAP, 25 kilo bentonite sulphur और पैंसठ किलो म्यूरेट ऑफ पोटास लेना है। इसे भी बुआई से पहले या बुआई के समय या फिर बुआई के बाद भी दे सकते हैं। बुआई के बाद खड़ी फसल में DAP की मात्रा कम कर सकते हैं, लेकिन पोटास और सल्फर की मात्रा वही रखना है। खर्च की बात करें तो 125 किलो DAP चौंतीस सौ रुपये का, 25 किलो बेंटोनाइट सल्फर बारह सौ रुपये का और पैंसठ किलो म्यूरेट ऑफ पोटास साठ प्रतिशत वाला पच्चीस सौ रुपये का। कुल खर्च हुआ प्रति हेक्टेयर सात हज़ार रुपये के आसपास का। एकड़ की बात करें तो अट्ठाईस सौ से उनतीस सौ रुपये प्रति एकड़ का खर्च है। तीसरा तरीका है जिसमें हम यूरिया, एसएसपी और म्यूरेट ऑफ पोटास तीनों को मिक्स करके उपयोग करेंगे। इसे केवल बुआई से पहले ही दे सकते हैं। अगर बुआई के बाद में देना है तो पहले और दूसरे दोनों तरीकों में से किसी एक का उपयोग करना है। बुआई से पहले अगर fertilizer देना है तो यूरिया, एसएसपी और पोटास का मिश्रण सबसे अच्छा काम करता है। इसे एक हेक्टेयर में 45 से 50 किलो यूरिया और 375 से 400 किलो यानी 7 से 8 bag SSP single super phosphate और पैंसठ किलो म्यूरेट ऑफ पोटास को मिक्स करके सोयाबीन की बुआई से पहले अंतिम जुताई के समय देना है। खर्च की बात करें तो 45 किलो यूरिया तीन सौ रुपये और सात से आठ बोरी एसएसपी चार हज़ार रुपये और पैंसठ किलो एम ओ पी पच्चीस सौ रुपये। यहाँ पर भी एक हेक्टेयर में सात हज़ार रुपये के आसपास का खर्च आएगा। अगर आप अधिक खर्चे के कारण सोयाबीन में fertilizer का उपयोग नहीं करते हैं तो इनसे कम खर्चे में आप सात बोरी S S P single super phosphate को एक हेक्टेयर जगह में डाल दीजिए। यहाँ आपको सात बोरी पाँच सौ पचास रुपये के हिसाब से तीन हज़ार आठ सौ रुपये के लगभग का खर्च आएगा। बस यहाँ आपको एस एस पी दानेदार सल्फर लेना है, जिसमें आपको सल्फर और फास्फोरस के साथ साथ जिंक, बोरॉन और कैल्शियम की भी पूर्ति हो जाएगी। अब बचेगा पोटास, तो इसे आप सत्तर से अस्सी दिन की खड़ी फसल में भी स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई भाई तीन हज़ार आठ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर का खर्च भी नहीं कर सकता या नहीं करना चाहता तो उससे भी कम खर्च में केवल पच्चीस किलो बेंटोनाइट सल्फर ले ले, जो कि बारह सौ रुपये में आएगा। इसे यूरिया, DAP बारह बत्तीस सोलह जो भी खाद घर में पड़ा हो उसके साथ मिलाकर एक हेक्टेयर फसल में छिड़क दें। और अगर घर में कोई अन्य खाद ना भी हो तो बेंटोनाइट सल्फर को रेत या मिट्टी में मिलाकर भी छिड़क सकते हैं। fertilizer खाद के नाम पर सोयाबीन में ज़्यादा नहीं तो कम से कम सल्फर जरूर उपयोग करना है। पहले भी मैंने soyabean me fertilizer के नाम पर एक वीडियो बनाई थी जिसमें प्रति हेक्टेयर का रेशियो बीस साठ बीस बीस बताया था और इस वीडियो में बीस साठ चालीस बीस का रेशियो बताया है। पहले कृषि अनुसंधान ने जो बताया हमने आपको बताया, उन्होंने चेंज किया तो हमने भी चेंज कर दिया। पहले वाले में और अभी में केवल इतना अंतर है कि अब पोटास की मात्रा डबल हो गई है, बाकी सब सेम है। इस वीडियो में इतनी ही जानकारी है। अब आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो बिना सब्सक्राइब किए वीडियो को देखते हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।